हलो एवरीवन और विलकम बैक तो मैं चैनल इंगेज मुजिक प्रोडक्शन, मेरा नाम है जहतन और आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ, प्लक पाटन्स के बारे में, आज इस वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे, प्लक के जो पाटन्स होते हैं, उसके काफी सारे पाटन्स आपको पता होंगे बेसिक, लेकिन आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस टाइप से आप और इन्हांस कर सकते हो अपनी क्रेटिविटी को, क्या-क्या नोट्स एड़ कर सकते हो, जिससे आपके जो प्लक के पाटन्स हैं, वो और भ अगर ग्रूवी वाला है, तो एक ग्रूव वो प्लक्स आपके ट्रैक को दे देते हैं, उससे एन्हांस हो जाता है आपका जो ट्रैक का ग्रूव है वो, तो अब एक काम करते हैं, without any further delays, सीधे चोलते हैं, computer screen पे और देखते हैं, कैसे ये प्लक्स पैटन्स को हम बना सकते है यहाँ पे मैंने एक basic pattern बनाया है प्लक्स का, ऽब से पहले इसको सुनके देखते हैं कि कैसा sound कर रहा है, यहाँ पे सिरफ प्लक्स एंड केक्स हैं, इसके लावा कोई भी और instrument या फिर sample नहीं है, सिरफ केक्स और प्लक्स को सुनके देखते हैं कि कैसी sound कर रही है I am sure इस type की जो sound है इस type का जो pattern है आपने बहुत सारे songs में सुना होगा और यह basic pattern है बहुत सारे लोगों को शायद यह pattern पता भी हो So एक बर यहां से piano roll open कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं यह जो pattern है यह मैंने कैसे बनाया है So सबसे पहले मैं आपको एक चीज यहाँ पर याद दिलाना चाहूँगा जिस type से मैं यहाँ पर pattern बना रहा हूँ Position और Placement वो चीज़े मैं आपको बताऊँगा Scale आपका उपर नीचे हो सकता है आपके track के recording यहाँ पर अपना scale को choose करोगे And अगर आपको music theory में कुछ problem आ रही है So description में आपको एक playlist का link मिल जाएगा मैं already music theory पे काफी videos बना चुका हूँ FL studio के ऊपर So यहाँ पे अभी आप देख सकते हो यह है हमारा first bar So हमें first bar को ही अभी consider करना है मेरा जो यहाँ पे track का scale है वो है F F minor So आप देख सकते हो यहाँ पे जो मैंने chord लगाई है वो है F minor F, G sharp and C note उसमें आ रहे हैं अब बात आती है कि यह जो notes है हमें कहाँ पे place करने हैं So एक बरी मैं साथ मैं आपको kicks दिखाता हूँ यहाँ से मैं अभी plugs remove कर देता हूँ and kicks का यह जो pattern है इसको मैं थोड़ा सा zoom करता हूँ जिससे कि आप देख पाओ and यहाँ पे मैं बाकी सारे patterns को अभी delete कर दे रहाँ So यह basically आपका जो kick का pattern है वो इस type से होता है 1, 2, 3, 4 अब यहाँ पे और अच्छे से समझने के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो यह जो हमारे पास snap है न क्या position होनी चाहिए यहाँ पे क्या जो आपका quantization है क्या आपके steps होने चाहिए bars steps होने चाहिए So यहाँ से line select करो and यहाँ पे आप देख सकते हो यह kick है उसके बाद एक आपको हलकी सी यह line देख रही है फिर यह देख रही है फिर यह देख रही है that means यह जो है 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 इसका simple सा मतलब इस type से है अब आपको जो अपना pluck का जो pattern है वो जो पहला note जो आपको रखना है chord का जो note है वो रखने है वो आपको रखने है पहली beat पहली beat आपकी हुई यह first वाली जो beat है उसका fourth step मतलब 1, 2, 3, 4 यहाँ पे then उसके बाद जो आपको second position रखनी है अपने pluck की वो रखनी है second beat के third step अब second beat हुई आपकी यह so यहाँ से यह second की first हुई यह second beat है so यहाँ से step 1, 2, 3 तो यहाँ पे अब मैं pluck का pattern यहाँ पे draw करता हूँ so आप यह देख सकते हो मैंने आपको बताया first beat का fourth step that is 1, 2, 3, 4 आप देख सकते हो यह यहाँ पे 1, 2, 3 खाली है then उसके बाद fourth step पे यहाँ पे हमने pluck का pattern एड़ करा है then उसके बाद यहाँ पे second beat का third step 1, 2, 3 और 4 जैसा कि आप देख सकते हो same उसके बाद आप इस type से repeat करोगे एक बारी इसको मैं loop करता हूँ and सुनके देखते हैं जैसा कि आप सुन सकते हो यहाँ पे एक हलका सा groove आ गया है यहाँ पे मैं आपको again याद दिलाना चाहूँगा जादा instruments यहाँ फिर हमारे पास samples ही नहीं है but फिर भी एक groove आ रहा है so इसी तरीके से आप use करोगे अपने pluck के patterns को अब एक बरी प्यानो रोल पे मैं आपको बता देता हूँ so यहाँ पे मैं बाकी के यह जितने हैं एक बरी इसको मैं कर देता हूँ यहाँ से मैं delete अब आप ऊपर देख सकते हो यह है one लिखा हूँ and यहाँ पे two अब आप confuse मत होना यह one और two beat नहीं है यह आपके बार है and one से लेके two तक that means एक बार एक बार में आपके चार beats होती है so यहाँ पे first, second, third और fourth अब मैंने आपको बतायता आप कहाँ पे placement करोगे first beat के fourth step पे so यहाँ पे यह first beat है यह आप देख सकते हो यह first beat है one, two, three, four so यहाँ पे हमने add कर दिया है pattern then उसके बाद यहाँ पे second beat का third step यह second beat है so one, two, three यहाँ पे हमने add कर दिया है same इसी तरीके से हम आगे चलेंगे so यहाँ पे जो third beat है वहाँ पे हमें लेना है fourth step one, two, three, four यहाँ पे add कर दिया है fourth beat का third step one, two, three जैसा कि आप देख सकते हो बहुत ही simple है अब यहाँ पे यह जो pattern है आप इसी तरीके से snare पर भी use कर सकते हो लेकिन यह तो हुआ basic pattern एक बारी सिरफ हम यहाँ से pattern को सुनते हैं कैसा sound कर रहा है अब इसको और भी groovy बनाने के लिए आप क्या कर सकते हो basic हमारे पास यह चीज आ गई न उसके बाद आप और notes add कर सकते हो आपके पास बहुत सारे यहाँ पे जो है जगा है यहाँ पे जहाँ पे आपके notes को place कर सकते हो like अगर मैं हर beat के first step पे ही कर दूँ जैसे की कुछ इस तरीके से और अब एक बारी सुनके देखते हैं जैसे कि आप सुन सकते हो थोड़ा सा groovy हो गया है इसको और थोड़ा सा variation देने के लिए आप क्या कर सकते हो जो notes है न यह notes है थोड़ा सा आप आगे पीछे कर सकते हो like यह वाला जो note है इसको अब मैं कर दूँगा change थोड़ा सा मैंने एक step आगे कर दिया अब सुनते हैं जैसा कि आप सुन सकते हो अब थोड़ा सा groove different हो गया है वापिस इसको अपनी जगा पे लेकर आता हूँ अब यहां पे आप क्या कर सकते हो यह जो आप देख रहे हो नो positions जो आप notes देख रहे हो आप इनको और छोटा कर सकते हो कैसे करोगे आप यहां पे आओगे दिन उसके बाद यहां से आप choose करोगे one by second अब आप देख सकते हो यह जो boxes थे ना यह और भी divide हो गए है पहले मैंने आपको बताया था यह जो आपकी एक beat है यहां पे आपके चार steps थे बट अगर अभी आप देखोगे सो यहां पे चार नहीं आठ हो गए है क्योंकि हमने one by second choose करा है one by two choose करा है सो वो और divide हो गए है वो आदे हो गए हैं और सो इसी लिए आप यहां पे अब और भी अपने groups के साथ play कर सकते हो जैसे कि मैं आपको करके दिखाता हूँ यह note है मैंने इसको करा यहां से चोटा और यहां से इसको करती है मैंने double सुनते हैं एक बारी जैसे कि आप देख सकते हो अभी थोड़ा सा मज़ा नहीं आ रहा है सो यहां पे इसको हम थोड़ा सा और add करते हैं कुछ इस type से और थोड़ा सा इसको छोटा करके देखते हैं और अब एक बारी सुनते हैं सो आप सुन सकते हो वो एक rolling effect आ रहा है थोड़ा सा और interesting करने के लिए थोड़ा सा कुछ इस type से कर सकते हैं इस तरीके से आप और भी interesting चीज़ें यहां पे कर सकते हो इसको मैं वापस ले आता हूँ जैसा यह पहले था कुछ इस type से अब यहां पे जैसे कि मैंने आपको बताया आप note डबल कर रहे हो सो यहां पे आप notes add भी कर सकते हो like इस तरीके से आप यहां पे add कर सकते हो एक बड़ी सुनते हैं अगर अब आपको note जादा लग रहे हैं अपने pattern पे सो आप play कर सकते हो basically इस से मैं यहां से यह हटा देता हूँ अब सुनते हैं जैसे कि आप सुन सकते हो यहां पे grooves change हो रहे हैं एक बड़ी मैं यहां पे रखता हूँ यहां से मैं copy करके एक बड़ी last में ले जाता हूँ last में अच्छा नहीं लग रहा है तो एक बड़ी मैं यहां से इसको remove कर देता हूँ और यहां पे सुनते हैं जैसे कि आप सुन सकते हो यहां पे जो patterns हैं वह pattern जो है वह एक तरीके से वही रहा basic तो वही रहा लेकिन उसके बाद हमने उसमें थोड़े से add-ons कर दी हैं जिससे कि थोड़ा से groove change हो जा रहा है अब यहां पे मैं आपको एक type का pattern और बताता हूँ वह बहुत जादा पंजाबी music में use होता है यहां पे जो pattern है वह कुछ इस type से होगा सबसे पहले मैं जो snap है इसको मैं line पे कर लेता हूँ अब यहां पे आपको क्या करना है हर beat में third step पे आपको अपने जो notes हैं उसको place कर देना है मैं दिखाता हूँ यह है one two three अब एक बड़ी सुनते हैं so maybe अभी आपको इतना feel नहीं आ रहा हूँ एक बड़ी यहां से मैं metronome on करता हूँ और सुनते हैं अब एक तरीके से इसको off beat भी बोल सकते हो बड़ यह पंजाबी music में बहुत ही जादा use होता है यहां पर एक बड़ी अगर मैं आपको इसको further पूरा pattern यहां पर करके दिखाऊं chords के साथ so यहां पर मैंने पूरा pattern create कर दिया है अब एक बड़ी सुनते हैं so जैसे कि आप सुन सकते हो अब यहां पर जो groove है वो थोड़ा से different हो गया है यह totally आप पर depend करता है कि किस type का आप track बनाना चाह रहे हो चाहे remix यहां फिर अपनी खुद की composition यहां फिर कोई नया track यहां पर जैसा कि मैंने आपको बताया जो groove हैं वो basically किस type से आपका main यहां पर mind चलेगा क्या mindset होना चाहिए किस type से आप काम करोगे starting point मैंने आपको यहां पर दे दिया है अब एक बारी kicks के साथ इसको सुनके देखते हैं यह है kicks यह है pattern इसको pattern को आगे मैं कर देता हूँ draw loop को थोड़ा सा extend करते हैं और सुनते हैं अब यह जो pattern है यहां पर भी आप थोड़ा सा groove लेकर आ सकते हो कैसे जो nodes हैं उसमें आप हलके से add-ons कर सकते हो like essay और यहां पर कुछ इस तरीके से अब एक बारी सुनते हैं कि आप हैं तो यहां पर थोड़ी सी वल्लियोम अगर डाउन करते हैं तो आप सुन सकते हो यहां पर एक ग्रूव है अगर आप यहां पर देखो यहां पर तीन नोट्स आ रहे हैं और यहां पर देखो तो यहां पर सिरफ दो बारी वो नोट्स आ रहे हैं फिर से सुनते हैं एक परी यहाँ पर आप कुछ और भी advance चीजे कर सकते हो बोलने में वो advance लगेंगी लेकिन अगर जब आप उसको करोगे सो वो बहुत ही ज़ादा simple है मैं आपको करके दिखाता हूँ breaks जैसे कि यहाँ पर continuous जो हैं वो plugs चले जारी है अगर हम बीच में break लगते हैं सो काफी अच्छा एक interesting feel सौंग की बन सकती है लाइक अगर यहाँ से मैं ये दो को delete कर देता हूँ और अब एक परी सुनते हैं यहाँ पर कुछ इतना अच्छा groove नहीं बना है सो मैं क्या काम करता हूँ यहाँ से वापस इनको लेकर आता हूँ और अब मैं क्या करता हूँ स्टार्टिंग के ये delete कर देता हूँ और अब सुनते हैं सो यहाँ पर भी इतना अच्छा feel नहीं आ रहा है सो मैं क्या काम करता हूँ यहाँ पर इसको इस type से add करता हूँ और सुनते हैं सो ये भी कुछ जादा अच्छा feel नहीं आ रहा है सो basically आपको play करना है अपने patterns के साथ अपने patterns के साथ, अपने notes के साथ यहाँ पर अच्छा अगर feel लेकर दिखा हैं सो यहाँ पर हम वापस लेकर आते हैं और अब मैं ये वाला जो है last वाला गायप कर देता हूँ यहाँ से और अब सुनते हैं सो जैसे कि आप सुन सकते हो यहाँ पर थोड़ा सा feel आ रहा है सो इक totally आप पर depend करता है कि आप किती creativity यहाँ पर कर सकते हो मैंने आपको एक starting point दे दिया है, basic point दे दिया है काफी time से एक मैं पस comment आ रहा था plugs कैसे बनाए, basis कैसे बनाए तो यह मतलब ऐसा नहीं है कि इस वीडियो को देखके आप यही pattern सारे गानों में लगाओगे आपको अपने गाने का, अपने track का feel भी देखना है अगर आप कोई remix कर रहे हो track सो वहाँ पर आपको यह देखना है कि वो जो original track है वो कैसा feel कर रहा है उसमें क्या यह plugs के pattern इस तरीके से आने चाहिए है gap कहां होना चाहिए यह totally depend करेगा आपकी listening के उपर आपने कितने अच्छे से उस गाने को सुना है feel करा है और उसके बाद उसको आप बनाना चाहरे हो कि मैं ऐसे करूँगा यहाँ फिर यह plugs के pattern यहाँ पर लगाऊँगा यहाँ पर मैं stop करूँगा तब ही आपकी जो creativity है वो जादा अच्छे से निकल के आएगी आपके FL studio में and FL studio में जब आपकी creativity निकल के आएगी आपका एक interesting amazing sound track बनेगा आपका इस जैसे कि आपने देखा है sound है वो हमारे tracks में आ सकता है so I hope यह video आपको अच्छा लगा हो अगर video अच्छा लगा है so video कर देना like channel को कर देना subscribe and मैं मिलता हूँ आपसे बहुत ही जल्दी next videos में